हर खबर पर होगी आपकी पकड़ डाउनलोड कीजिए ABP live app राज़धानी दिल्ली में आज दिल्ली पुलिस के special cell ने पाकिस्तान का खालिस्तान प्लान नाकाम कर दिया दिल्ली में किसानों का अंदोलन चल रहा है ऐसे में पाकिस्तान के ये पांच आतंक पादी किसी बड़ी वारदा को अंजाम देने की फिराख में पूरा मांदला पहले इस रिपोर्ट से समझी आप ये वो पांच आतंकी हैं जिन्हों ने देश की राज़्थानी दिल्ली को देहलाने की साज़श रची थी लेकिन दिल्ली पुलिस के special cell ने बड़े encounter में इन आतंक पादियों को धरदबो चाले और साज़श को नाकाम कर दिया गिरफतार आतंकियों के पास से ड्रग्स और हत्यार बरामत किये गए इनके पास से तीन पिस्टिल्स दो किलो हरोईन और कैश मिला है बस दो गाड़ियां भी हैं जिन मैं identify कर रहे हैं कि उनके नंबर फोजड है और इस तरह की चीज़ सामने आ रही है दिली शेकरपुर में ABP News समबाता अंकित गुप्ता पहुंचे जहां पर पुलिस और इन आतंकियों के बीच मुट भेड़ हुई और कई राउंड फाइरिंग चले यहां पर निशान भी बने हुए है कि किस तरीके दे किते राउंड फाइर हुआ है यह इस इस डिरेक्शन में गाड़ी आ रही थी और यहां पर छे चार मतलब छे राउंड तो यह यहां पर दिख रहा है कि छे राउंड फाइर हुआ है यह देखे यह जो गोलियां यहां पर गोली के खोके परामद हुए दो जेके 048173 यह वो गाड़ी है जिसको यहां से ले जाने के अब जहाए जा रहा है क्योंकि यह भी एक सबूद रहेगा गिरफतार आतंकियों पर नार्को टेररिज्म का आरोप है और इन आतंकियों कितार पाकिस्तान की खुफिया एजंसी आयसाई से भी जुड़े हुए बताय जा रही है पकरे गए आतंक फादियों में शबीर एहमत अयूब पठान रियास कश्मीर के और गुरजीत सिंग और सुगदीप सिंग पंजाब के गुरदास पुर जिले के रहने वाले हैं बड़ी बात ये कि गुरजीत सिंग और सुगदीप सिंग ने 16 अक्तूबर को पंजाब ने शौरेच चक्र विजेता बलविंदर संधू की गोली मार कर हत्या कर दी दी अबी पीछे बलविंदर सिंग संधू जी जिनका मर्डर हुआ था अक्तूबर के महिने में उनकी किलिंग में ये जो दो हमने पकड़े हैं पंजाब बेस्ट ये लोग उसमें शामिल थे एक इसमें गुर्जीत सिंग भूरा है और एक सुगदीब सिंग के तार पंजाब की गैंक्स्टर सुख भिकारीवाल से जुड़े बताय जा रही है इन दोनों ने कश्मीर के तीन लोगों से ड्रक्स कंसाइनमेंट लिया था अभी तक कि पूच्टाच के आधार पर ये पता चला कि इन आतंक्यों के पीछे पाकिस्तान की होफिया एजनसी आईसाइस समर्थित एक बड़ा नार्कोटिक ग्रूप काम करता है अब तक कि जाँच और कूस्ताच के दौरान पता चला है इस मामले के ताथ दुबई से होते हुए पाकिस्तान तक पहले हुए है आतंकियों की रुमांट के लिए स्पेशल सेल अब इन्हें विडियो कॉन्फरेंजिंग के जरीए पट्याला हाउस कोट में पेश करेगा पुलिस अधिकारियों को कहना है कि टार्गेट किलिंग इनका मकसद था जो कश्मीर के जो आतंकिये इनका हिजबूल से कनेक्शन है जिनको पाकिस्तान से आईसाई से संपर्क में थे और वही से उनको फंडिंग होती थी वही से इनको निर्देश मिलते थे वही जो ये खालि सथा कौन-कौन लोग इनके टार्गेट पे थे एक बड़ा अंदोलन भी दिल्ली के अंदर चल रहा है तो क्या कहीं उस अंदोलन में किसी तरह की गरबड़ी फैलाना तो इनका मकसद नहीं था ऐसे कई सवाल है जो इस समय इनकी गिरस्तारी पर खड़े हुए हैं और अब दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल इन पांचो अतंक्यों से पूस्ताज कर रही हैं और देखे इस पर विस्तार से बातचीत करने के लिए चंदीगर से मेरे सजयोगी जगविंदर पठया दिल्ली से उंप्रकाश्तिवारी हमारे साथ मौझूद हैं जल्दी से पहले उंप्र परकाश्तिवारी आप से कि पाकिस्तान का ये खालस्तानी प्लान ये जो बेरकाब हुआ एकश्मीर और पंजाब आतंखर डों को जिंदा करना चाहता है कि कश्मीर में उसकी डाल गले नहीं गल रही है ऐसे बें पंजाब है यह आतंखर वादियों को वहां के कटरपन्ति हैं उनको पापा कश्मीरी आतंखर दियों कंसाथ ला रहा है और और यह जो गुरूप पकड़ा गया है, यह साफ तोर पर इशारा करता है पाकिस्तान की एक पड़ी साजिश का और जैसे इसे इन लोगों से पूच्टाच होगी, वैसे वैसे इस साजिश के तार और खुलते नजर आएंगे रोमाना। देखे सुखा बिखारीवाल जो है, उस गैंग के ये शूटर थे दोनों आदमी जो पकड़े गए हैं, गुरजीत और सुखदीप, इन दोनों से ही बलविंदर संदू की किलिंग करवाई गई थी, ये पंजाब पुलिस ने इडेंटिफाई कर लिया था, लेकिन पंजाब प क्शमीर, क्योंकि दोनों बॉर्डिनिंग स्टेट है, पाकिस्तान के साथ लगती हैं, तो उनको लगता है कि इन दोनों बॉर्डिनिंग स्टेट के जरिये, जो अपनों मनसूबों को वो अच्छी तरह से अंजाम दे सकते हैं, लेकिन अब दिक्कत ये आई कि जो Most Wanted खालि करने के लिए सक्रिये हैं, पंजाम में, उनको Most Wanted खालिस्तानियों के इशारे पर हायर करवा रही है, ISI और उनसे ये किलिंग करवाई जा रही है, यह हमने सबसे पहले बता दिया था कि रंजीत सिंग नीटा, बलविंदर सिंग संदू के मडर केस के पीछे हो सकता है, और इस बात की इंस्ट्रक्शन दी थी, और आपके जो बताया था, उसके दिशा में, अब ये केस आगे सुलचता हुआ नजर आ रहा है, हम सीधे वरुन जैन का रोक कर लेते हैं, मेरे सायोगी मेरे साथ मौजूद है, वरुन अब सवाल ये बड़ा हो जाता है, कि जो स्पेश अबिकारियों का कहना है, कि आये साई ने खालिश्तानी आतंक्यों के साथ साजिश रचकर इनको यह पर टार्गेट के लिए बिड़ाता और इनके टार्गेट पे वह लोग थे, जो कि 딱 आईडियोजी आधि के विरोथ करते थे, जो बंदर संदू की भी हत्या की यही था क्योंकि जो बलविंदर थे शौरे चक्र विजेता वो कहीं ना कहीं खालिस्तानियों के खिलाफे क्लंबी लड़ाई लड़ रहे थे तो इनकी कोशिश यह है आतंकियों की जो कॉमिनल डिस हार्मनी है वो हो और उसी मकसद से ऐसे लोगों को यह टार्गेट बनाना च सब्सक्राइब कर देखें दिली के पूर पुलिस कमिशनर टीयार ककर साब भी इस वक्त मौजूद है फोन लाइन पर टीयार ककर साब जिस तरीके से यह इंकाउंटर आज हुआ दिली की शकरपूर इलाके में पांचो आतंकि संदिक इस वक्त गिरफतार कर लिए गये हैं ल कि वो जो जितने भी हमारे हमारे खालस्तानी अतंकवादी हैं या थे इस वक्त उनका इधा उठा रही है आई एस आई आई एस आई अपने साथ उनको मलब काफी जो भी उनको चाहिए दे रहे हैं मेरे सायोगीत बता रहे थे चंडी घर से क्योंकि इनके पास अब वो कर रहे हैं और अभी यह जो छी जो किसान लोलन्ट चल रहा है इससे भी जुड़े हो सकते हैं इससे कि इस लिए भीड है इतनी भीड है हर तरह से दिली को चारों तरह से अल्मूस घिरा हुआ है अल्मूस अब यहां पर एक छोटी सी चंगारी लगाने की आवश्टा होती है जिस से के महौल बिलकुल बगिर सकते हैं यहां पर क्या करने आये थे यहां पर कुछ ना कुछ टार्गेट किलिंग के लिए अवश्टा होंगे लेकिन इंस्ट्रक्शन जब आती हैं देखते हैं महौल क्या है फिलहाल महौल जो है तो ऐसा लगेगा कि पता नहीं क्या हो रहा और फिर भी घमासान बेट्वीन सेक्योर्टी फोर्सेज और किसानों के बीच में जिससे बहुत ज्यादा क्शती हो सकती है आप बड़ी बात क्या रहे हैं ऐसे में फिर मन्शा को किस तरीके से समझा जाए पाकिस्तान का जो खालस्तानी प्लान है वो बेनकाब हुआ है जिस तरीके से इनकाउंटर आज दिल्ली में हुआ पांच आतंग के संदिक गिरफ़तार किये गए हम सीधे बिन वक्त गभाई रूख करेंगे दिखाई देता है लेकर इसी में इस वकट जो मेरे अपनी इंफिर्मेशन है बहुत सारे खालस्तानी आई एसाई के लोग और ऐसे लोग जो विदेशों में भारत के खिलाफ प्रचार हर वकट करते रहते हैं खालस्तानी जो हैं वो सब इसमें शामिल हो चुके हैं और वो इतने उनको कहीं से भी घल्ट मदद मिल जाया तो उनके लिए वो ठीक है इसलिए शांती पूख दिखाई दे रहा है लेकिन अंदर ये अंदर बहुत सारी और चीजें हो रही हैं जिससे के शांती भंग हो सकती ह अब ये जो लोग हैं ये असल में तो ये खाजस्तानी लगते हैं लेकिन इनको पूरी सपोर्ट आई एसाई की है और क्योंकि ये महौल ऐसा है इस वक्त ऐसा महौल है उन्होंने इनको एक किसम सी इस तरफ भी इशारा कर दिया होगा कि आप ये तो ये आप आप बड़ी ब झाल झाल